बोलिवुर्मा ड्रक्स ना चलड़नी बात अक्शी कुमारे कबूली छे अक्षी कुमारे बोलिवर ड्रक्स कनेक्शन पर आखरे मोन तोड़ता कहूँ छे बोलिवर इंडस्ट्री मां खराबी छे पन बदा एक जेवा खराब नती होता अक्षी कुमारे कहूँ के ड्रक्स नों मुद्धो छे पन प्लीज आखी इंडस्ट्री ने बदनाम न करो चिंदाय हती तेन चत्ता अत्यार सुधी एकके मोटाश्टारे खुली ने आमामले वात नथी करी जो क्या हवे अक्षिक कुमारे आमुदे मौन तोडियो छे अक्षिक कुमारे एक एमोशनल वीडियो मुखी ने बोली उर्मा ड्रक्स नू चलन चे तेवु जनाव्यू पन त आज थोड़े भारी दिल से आपसे बात कर रहा हूं पिछले कुछ हफ्तों में बहुत सारी बाते आई मन में कहने के लिए लेकिन हर तरफ इतनी नेगेटिविटी है कि समझ में नहीं आता है कि क्या बोलू किस से बोलू कितना बोलू कि देखिए स्टार्स भले ही हम कहलाते हैं लेकिन बॉलीवुड को आपने अपने प्यार से बनाया है हम सिर्फ एक इंडस्ट्री नहीं है हमने फिल्मों के जरिये हमारे देश के कल्चर हमारी वैल्यूज को दुनिया के हर कोने तक पहुंचाया जब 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 हमारे देश की जंता के सेंटिमेंट्स की बात एंगरी यंग मैं वाला अक्रोश हो या फिर करप्शन हो गरीबी हो बेरोजगारी हो हर इशू को सिनेमा ने अपने तरीके से दिखानी की कोशिश किया ऐसे में अगर आज आपके सेंटिमेंट में गुस्सा है तो वो गुस्सा भी हमारे सर माते पर है सुशान सिंग राजपूत की सड़न डेथ के बाद से ऐसे बहुत से इशूस सामने आए हैं जिन्होंने हमें भी इतना ही दर्द दिया है जितना आप सब को और इन मुद्दों ने हमें अपने खुद के गिरेबान में चांकने को मजबूर किया है हमारी फिल्म इंडस्ट्री की ऐसी बहुत सी खामियों को देखने को मजबूर किया है जिन पे ध्यान जाना बहुत बहुत ज़्यादा जरूरी है जैसे टर्कॉटिक्स और ड्रग्स के बारे में आजकल बात हो रही है मैं आज दिल पे हाथ रखके कैसे आप से जुट बोल दू कि ये प्रॉब्लम एक्जिस्स नहीं करती जरूर करती है वैसे ही जैसे हर इंडस्ट्री पर हर प्रोफेशन में होती होगी कि हमारी law enforcement authorities और courts इस पे जो भी जाच जो भी action ले रही है वो बिलकुल सही होगा और मैं ये भी जानता हूँ कि film industry का हर इंसान उनके साथ पूरी तरह corporate करेगा पर प्लीज हाच जोड़के कहता हूँ ऐसा तो मत करो ना कि पूरी की पूरी industry को एक ही बदनाम दुनिया जैसी नजरों के साथ देखने लगो ये सही नहीं है ये तो गलत है ना मुझे परसनली हमेशा से मीडिया की ताक्त में बहुत विश्वास रहा है हमारा मीडिया अगर सही मुद्दे सही वक्त पे ना उठाए तो शाहिद बहुत से लोगों को ना आवाज मिलेगी ना इंसाफ मैं मीडिया से तहे दिल से request करना चाहता हूँ कि वो अपना काम अपनी आवाज उठाना जारी रखे लेकिन प्लीज थोड़ा sensitively क्योंकि एक negative news किसी इंसान के सालों की reputation बरसों की कड़ी मेहनत को बर्बाद करके रखतेगा और आखिर में आप fans आप लोगों को मेरा यही message है कि यार आप सब नहीं तो हमें बनाया है आपका विश्वास जाने नहीं देंगे अगर आपको कोई नाराजगी है तो हम और महनत करेंगे अपनी खामियों को दूर करने की आपका प्यार और विश्वास जीत के रहेंगे यार आप हो तो हम हैं बस साथ निभाए रहना साथ बनाए रखना हरा आप हो दो हैगे